नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Gaurav Junction में। यह जो वीडियो है, यह टॉपिक मैं आप लोगों के लिए पहले छेड़ चुका हूँ, लेकिन मुझे दोबारा इसलिए छेड़ना पड़ रहा है क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे पास आ रहे हैं। आ, मैं खाली बैठा था, आज मेरे पास समय था दो तीन घंटे का, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के डाउट्स इस तरीके से दूर कर देता हूँ। और बाकी आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, क्योंकि इस पर भी आप लोग को अच्छी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड होने वाली है। मुझे बात करनी है ऐसे टॉपिक पर, ऐसे क्वेश्चन पर जो आपसे जो है आपके माइंड में बार बार आता है। बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन कर रहे हैं कि सर हमें ये बता दीजिए, हमारे दसवीं में ना बहुत कम परसेंट है, हमारे सर दसवीं में पचपन परसेंट है, पचास परसेंट है सर, पैंतालीस परसेंट है सर, साठ परसेंट है, हम क्या करें, क्योंकि हमारा तो मेरिट बेस पे सिलेक्शन ही नहीं हो सकता दसवीं की परसेंटेज को। और हमने देखा है कि बहुत सारे विभाग है, बहुत सारे के सारे विभाग ऐसे हैं जो बच्चों को जो है दसवीं के बेस पे और iti ke base पे दोनों पे मेरिट के बेस पे हायर कर रहे हैं। देखो, पहले तो सरकार से ये बात करना चाहूँगा कि अगर आपने बच्चों से ITI करवाया है तो उनकी ITI की परसेंटेज को देखा जाए, दसवीं को क्यों इन्वॉल्व किया जा रहा है। चलो कोई नहीं, देखो हमारा तो इसमें हाथ नहीं है, हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हम एक ऑप्शन आप लोगों को दे सकते हैं कि आप जो है क्या जरिया अपना सकते हैं। देखो भाई, कुछ विभाग ऐसे होते हैं जो दसवीं को नहीं देखते, आपकी ITI में परसेंटेज है तो उसके बेसिस पे आप अप्लाई कर सकते हैं। NPCIL अभी फॉर्म निकले हुए हैं, अगर आपने ITI अभी पास किया तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर आप अच्छे से वीडियो देख लेना, ठीक है। ऐसे विभाग को चुने जहां पर दसवीं को देखा ही नहीं जा रहा, जहां पर iti के बेस पे आप लोग को हायर किया जा रहा है। एक बच्चा 43% उसके दसवीं क्लास में आए थे, लेकिन ITI में उसके 85% आए, तो उस बच्चे का NPCIL में सिलेक्शन हो गया। एक बच्चा जिसके 55% आए, ITI में उसके जो है ITI में भी 60% आए, ITI में भी कम परसेंटेज थी, उस बच्चे ने IOCL का फॉर्म फिल किया, प्रिपरेशन करी और रिटन एग्जाम क्रैक करके उसने IOCL में जो है अप्रेंटिसशिप पाई। तो कुछ ऐसे विभाग को चुना जाए जहां पर आप लोगों की काबिलियत के बेस पे आपको हायर किया जाता है। देखो भाई, दसवीं में आपने अच्छी परसेंटेज पाई, 10th में अच्छे नंबर थे, ITI में अच्छे नंबर थे, वो भी आपकी काबिलियत थी। लेकिन अगर आप अच्छे नंबर नहीं लेकर आ पाए तो मैं ऑप्शन आप लोगों को बता रहा हूँ, आप ऐसे विभाग को चुने जहाँ पर आपकी दसवीं की परसेंटेज को नहीं देखा जाता। अगर आपकी ITI में भी परसेंटेज कम है, आपकी 10th में भी परसेंटेज कम है, तो आप ऐसे डिपार्टमेंट को चुने जैसे IOCL हो गया, जहाँ पर रिटन एग्जाम होता है और वो रिटन एग्जाम निकाल के आप लोग को अप्रेंटिसशिप मिलती है, ठीक है। I hope कि ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अब बार बार आप ये क्वेश्चन मुझसे नहीं करेंगे। और बाकी किसी भी तरीके का डाउट है, मैंने बोला ही है कि कमेंट बॉक्स में मेंशन करो, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपका डाउट दूर कर सकूँ। धन्यवाद।